Hello friends, welcome to universe classes. स्वागत है आपको आज यूनिवर्स क्लासेज में। हम एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं जो कि होगा Current Affair डेली का, और यह super TET और लेखपाल, यूपी पुलिस और रेलवे ग्रुप डी सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन खास करके ये super TET के लिए बनाया गया है क्योंकि super TET की वैकेंसी जल्द ही आने वाली है। तो इसलिए इस, इसको ध्यान में रखते हुए हम स्टार्ट कर रहे हैं Current Affair डेली बेसिस पे सीरीज, जो कि आपको रोज़ सुबह सात बजे मिलने वाली है। आज थोड़ा सा लेट हो गया, लेकिन कल ये टाइम पे होगी और कल पूरा का पूरा दस क्वेश्चन होंगे। यदि आप रोज़ दस क्वेश्चन बना लेते हैं तो आपको आने वाले एग्जाम में, यानी कि जब भी आपका एग्जाम होगा, आपका Current Affair बेहतरीन तैयार होगा। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन की। एक मार्च दो हज़ार बाईस में, सॉरी मार्च दो हज़ार बाईस में अंडमान और निकोबार के पुलिस महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया, यानी कि डीजी किसे नियुक्त किया गया है? तो यह नियुक्त किया गया है नीरज ठाकुर जी को। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। मिगुएल वेन दमे का मार्च दो हज़ार बाईस में निधन हो गया। वह किस खेल से संबंधित थे? Football, hockey, cricket. तो यह वह क्या फुटबॉल से संबंधित थे और यह फुटबॉल के काफ़ी अच्छे प्लेयर थे। और यह कहाँ के थे? बेल्जियम के थे। और मात्र मात्र इनकी अट्ठाईस वर्ष में उम्र, अट्ठाईस वर्ष की उम्र में उनका निधन हो गया है। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, फुटबॉल से संबंधित है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जाम के लिए। कौन सा देश मार्च दो हज़ार बाईस में अपने सातवें सदस्य के रूप में पूर्वी अफ्रीकी समुदाय यानी कि ई ए सी का सदस्य हो गया या फिर ई ए सी में शामिल हो गया? ई ए सी का मतलब है East African Community. East African Community में कौन सा देश शामिल हो गया या फिर कौन सा देश सातवां सदस्य बना है? तो यह बना है कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य। ऑप्शन नंबर सी सही है। और इसके अन्य जो सदस्य देश हैं बुरुंडी, केन्या, युगांडा, दक्षिणी सूडान और तंजानिया। ये भी पूछ सकता है कि कौन-कौन से देश ई ए सी के सदस्य हैं, या फिर चार ऑप्शन दे देगा उसमें पूछेगा कि कौन सा देश इसमें सदस्य नहीं है। तो ये आप इसको ध्यान में रखना है, इसको स्क्रीनशॉट लेकर के। अगला जो क्वेश्चन है, मार्च दो हज़ार बाईस में टाटा स्टील के उपाध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यह नियुक्त किया गया है नोवेल नवल टाटा जी को, जो कि ध्यान रखना है। अगला जो क्वेश्चन है, किसने उनतीस मार्च दो हज़ार बाईस को राष्ट्रीय जल पुरस्कार दो हज़ार बाईस का प्रथम पुरस्कार जीता? तो ये जीता है श्री माता वैष्णो देवी श्री बोर्ड ने। और यह किस लिए दिया जाता है कि जल संरक्षण के लिए दिया जाता है यह पुरस्कार। और इस बार का जो पुरस्कार जीता है श्री माता वैष्णो देवी श्री बोर्ड ने जीता है। अगला जो क्वेश्चन है, किसने मार्च दो हज़ार बाईस में नई दिल्ली में जल शक्ति अभियान कैच द रेन अभियान की शुरुआत की है? तो यह शुरुआत की है गजेंद्र सिंह शेखावत ने, इसको ध्यान रखना है। तो इस तरह से हमने छः क्वेश्चन कवर किए हैं, लेकिन कल से जो है पूरा का पूरा दस क्वेश्चन होगा, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए कल मिलते हैं।